तो हेलो दूस्तों क्या हल हैं आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने ग्राफिक्स कार्ड का जो इन्विल्ड इंटल ग्राफिक्स कार्ड होता है उसका वीडियो रैम कैसे बढ़ाएंगे और आपका गेमिंग एक्सपिरियंस कैसे स्मूथ करेंगे याद रखिए यह मैथोड सिर्फ इंटल में ही काम करेगा तो आपका ग्राफिक्स कार्ड इंटल है की नहीं वो कैसे देखेंगे उसको देखने के लिए आप यहापे स्टार्ट में जाके सेटिंग्स में जाएंगे सेटिंग्स में जाने के बाद यहापे आपको सिस्टेम information के बाद यहां पर आपका graphics card का नाम दिखेगा मेना graphics card nvidia geforce gt 1030 है यह nvidia का है आपका Intel होना चाहिए और यहां पर इंटल प्लास उसके साथ इंटल का model नम्बर यहां लिखा रहेगा इसके बाद आप यहाँ पर डिस्प्ले एड़ेप्टर प्रोपरटिस में क्लिक करेंगे क्लिक करने से यह विंडोर खुल जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं डेडिकेटट वीडियो मेमोरी जो है यहाँ पर 2GB यानि की 2048 MB है तो हम इस मैथोड से यह जो वीडियो मेमोरी है इसको हम इंक्रीस करेंगे जिससे आपका ग्राफिक्स स्मूथ हो जाएगा तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड में विंड P G E D I T ये लिखने के बाद आपको OK करना है Windows यहाँ पर मंगे आप येस करेंगे फिर यहाँ पर आप लेप साइड में देख पार हैं बहुत साटा ओप्षन है यहाँ पर आपको एज की लुकल मेशिन में जो साइड में एरव है इसमें क्लिक करना है उसके बाद आपको यह आपको क्लिक करना है और राइट क्लिक करके यहां पर नियू फिर की में जाना है यहां पर नियू की आ जाएगा यहां पर आपको इसको नाम देना है जी एम एम केपिटल में देना है फिर एंटरपेस करना है फिर से आपको जी एम एम को स्लेक करना है और राइट क्लिक करके new उसके बाद d word 32 bit value यहाँ पर क्लिक करना है यहाँ पर देखिए new value add हो चुका है यहाँ पर आपको इसको rename करना है इसमें आप type करेंगे dedicated segment size और इसमें कोई भी space आप नहीं देंगे लिखने के बाद आप इसमें double click करेंगे तो यह value data यहाँ पर आ जाएगा और इसमें आप value add करेंगे उससे पहले आप यहाँ पर base देख सकते हैं यहाँ पर आपको decimal पर click करना है क्लिक करके यहाँ पर आपको value change करना है याद रखिए आपका अगर 2GB RAM है तो आप यहाँ पर 256 लिखेंगे अगर 4GB RAM है तो यहाँ पर 512 लिखेंगे अगर 8GB RAM है तो 1024 लिखेंगे और अगर 16GB RAM है तो 2048 यहाँ पर type करेंगे तो मेरा 8GB RAM है तो मैं type करूंगा 1024 उसके बाद हम okay करेंगे और इसको close कर देंगे इसके बाद आप अपने PC को restart करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपका जो dedicated memory है यानि कि VRAM है वह increase हो चुका है और आपका जो graphics performance है वह smooth हो चुका है तो दोस्तों आशा करता हूं वीडियो हुआ होगा अगर हुआ है तो इस वीडियो में जरूर एक लाइक कीजिए और इस चैनल को subscribe कीजिए तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में